17th week, आपका शिशु अब सिर से नितंब तक तकरीबन 5.1 इंच लंबा हो गया है। उसका वजन लगभग 140 ग्राम हो गया है। उसकी उंगलियों की फिंगरप्रिंट अब पूरी तरह बन चुकी है और उसके सुनने की क्षमता भी हर रोज़ बेहतर हो रही है। अब शिशु के लिंग का निर्धारण किया जा सकता है। आपके पेट के ठीक बीच से नीचे की तरफ जाती हुई एक गहरी रेखा उभर रही होगी। इसे लीनिया नाइग्रा कहा जाता है। आपके शरीर में अतिरिक्त रक्त आपूर्ति होने से इस हफ्ते मुंह पर लाली आना आम बात है। 18th week, आपका शिशु अब लगभग 5.6 इंच का हो गया है। उसका वजन 190 ग्राम तक हो गया है। उसके कान अब अपनी अंतिम स्थान पर विकसित हो गए हैं और सिर से अलग अलग दिखाई देते हैं। उसकी नन्ही भौहें भी अब उभरने लगी हैं और वह अपनी बंद आंखों के आसपास की मांसपेशियों में हरकत कर सकता है। 18 से 20 सप्ताह के बीच आपका लेवल 2 अल्ट्रासाउंड स्कैन, जिसे एनोमली स्कैन भी कहा जाता है, ये करवाया जाएगा। 19th week, आपका शिशु अब लगभग 6 इंच का हो गया है। उसका वजन 240 ग्राम है। उसके सिर की त्वचा में पतले बाल भी उगने लगे हैं और आपके शिशु के किडनी अच्छी तरह से काम कर रही है और यूरिन का निर्माण करने लगता है। आपको शक्ति में कमी महसूस हो सकती है और आपकी सांसें फूल सकती हैं। साथ ही आपके पेट के निचले हिस्से में दर्द भी हो सकता है। 20th week, इस सप्ताह आपके शिशु का माप 10 इंच का हो गया है, लगभग एक केले के जितना लंबा। उसका वजन 300 ग्राम है। अब तक शिशु के बाहरी कान बन चुके होते हैं और वर्निक्स कैसियोसा नामक चिकने और वसायुक्त तत्व की सफेद परत आपके शिशु को ढकने लगी होगी। यह मॉइस्चराइजर और चिकनाई के तौर पर काम करता है। आपके पेट के बढ़ते हुए आकार के साथ आपके शरीर का गुरुत्व केंद्र बदलता रहता है, जिसके कारण आप थोड़ा अलग तरीके से चल सकती हैं।